Hello everyone, welcome to Eklavya study point और मेरा नाम है सचिन। और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को class 12th Hindi Elective से जो आपकी कविता है वसंत आया और तोड़ो, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स करवाने वाला हूं और आपको पीडीएफ notes भी प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और प्लीज आप मुझे इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो करें, मेरा यूजर नेम आप सभी के सामने मेंशन है। अगर आपको कुछ पूछना हो तो आप मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको पीडीएफ notes डाउनलोड करने हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, class twelve E S P new group आपको सर्च मारना है, वहां पे आपको पीडीएफ notes मिल जाएंगे। और सबसे पहला प्रश्न है आज का, वसंत आगमन की सूचना कवि को कैसे मिली? हमारी जो कविता वसंत आया है उसमें वसंत कैसे आता है इसके बारे में कैसे कवि को पता चलता है? तो वसंत आने के बारे में जो कवि हैं उनको कैलेंडर से पता चलता है, जिसमें ये लिखा हुआ था कि किस महीने के किस दिन वसंत पंचमी होगी। मींस कैलेंडर पे लिखा होता है ना वसंत पंचमी इस डेट को होगी, तो वहां से उसको कवि को पता चला कि वसंत आ गया है। और इस दिन कवि जो है वो देखो ऑफिस वगैरह जाता है, तो वसंत पंचमी के दिन ऑफिस में हॉलीडे भी था, तो इससे कवि को पता चला कि वसंत आ गया है। ठीक है, उसको नेचर देखकर नहीं पता चला कि बाहर नेचर में क्या बदलाव हो रहा है कि वसंत आ गया है, उसको कैलेंडर से पता चला। फिर उसके बाद अगला सवाल है, कोई छह बजे सुबह फिरकी सी आई चली गई, ये पंक्ति का क्या मतलब है? क्या कौन आया छह बजे? तो इन पंक्तियों के माध्यम से कवि ये बताना चाह रहा है कि वसंत का जब टाइम होता है ना, वसंत का जब मौसम होता है, ऋतु होती है, उसके आने पर सुबह सुबह की जो हवा होती है मॉर्निंग की, वो बहुत ही स्वच्छ होती है, एकदम स्वच्छ साफ सुथरी ठंडी ठंडी खुशबूदार हवा होती है सुबह के टाइम। और मंद मंद हवा के झोंके चलते हैं जो आपके मन को बहुत सुख देते हैं, और वो देर तक नहीं चलती हवा, सूर्य के तेज होने के साथ ही वो हवा भी थोड़ी सी थोड़ी थोड़ी मतलब कम होने लगती है। और इसलिए कवि ने ये बोला है वसंत की जो मॉर्निंग की जो सुबह सुबह की साफ सुथरी ठंडी खुशबूदार हवा होती है वो ऐसी है मानो कि कोई फिरकी की तरह आती है और जल्दी से चली जाती है। ठीक है, फिर अगला सवाल है, वसंत पंचमी के अमुक दिन होने का प्रमाण कवि ने क्या बताया और क्यों? और या फिर वसंत पंचमी के अमुक दिन होने के प्रमाण कवि ने क्या बताया और क्यों, और वसंत कविता के आधार पर अपना उत्तर दो। तो ये इस तरीके से अगर क्वेश्चन आता है तो आप इसमें क्या बताओगे? तो आप ये कहोगे कि भाई वसंत पंचमी के अमुक दिन होने का प्रमाण कवि ने दफ्तर, मतलब कौन से दिन, अमुक का मतलब है कौन से दिन होगा, ये कवि को दफ्तर में जो हॉलीडे था, जो छुट्टी थी, वहां से पता चला। क्योंकि जो छुट्टी होगी वो कैलेंडर पर लिखी होगी और कैलेंडर पे मेंशन होगा कि भाई इस दिन अमुक दिन अमुक, ये जो मतलब अमुक मीन्स इस दिन जो होगा छुट्टी रहेगी आपकी, हॉलीडे होगा और वसंत पंचमी है। सो इसलिए कवि को लगा कि अब वसंत आ गया है और कवि के कैलेंडर में भी उस दिन वसंत पंचमी लिखी हुई थी। और ये क्या है कि मतलब वसंत आया ये कैसे पता चला? कैलेंडर देखकर। प्रकृति में क्या परिवर्तन हो रहा है ये तो आप कभी परख ही नहीं पाए, मतलब जो कवि हैं उनको ये पता ही नहीं है प्रकृति में क्या बदलाव आता है जब वसंत आता है। बट जो दफ्तर में छुट्टी है वहां से उनको ये प्रूफ मिल गया कि वसंत आ गया है क्योंकि कैलेंडर में लिखा है। ये है।
और कविताएं पढ़ते रहने से आम बोर आएंगे, इसके अंदर आपको बताना है कि क्या बताया जा रहा है। तो कवि कहता है कि हम क्या है कि आज मॉडर्न लाइफस्टाइल में इतना घुस गए हैं कि हमें पता ही नहीं चलता कि कैसे कैसे ऋतु परिवर्तन होता है। अगर कोई नया मौसम होता है, ऋतु आती है, तो हमें पता ही नहीं चलता क्या क्या उस ऋतु में बदलाव होते हैं, नेचर में क्या चेंजेस आते हैं। तो हमें अक्सर कविताओं को पढ़कर पता चलता है कि वसंत के महीने में क्या होता है। जब वसंत का मौसम आता है तो ढाक के जंगल दहकते हैं, मीन्स बहुत ज्यादा एकदम हरा भरा हो जाता है सब कुछ, आम पर बोरें आ जाती हैं। और इसी प्रकार कवि ने ये बताया है कि जो प्रकृति के परिवर्तनों को इग्नोर करते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, प्रकृति के बारे में वैसे तो बहुत ज्ञान देते हैं, लेकिन उनको ये ही नहीं पता कि प्रकृति के अंदर वास्तव में क्या बदलाव आते हैं जब वसंत ऋतु आती है। तो उनके ऊपर कवि यहाँ पर मजाक कर रहा है कि ये लोग बस कविताओं में ही पढ़ सकते हैं, रियलिटी में नहीं पता इनको। फिर है वसंत आया कविता में कवि की क्या चिंता है, और वसंत आया कविता का प्रतिपाद्य लिखिए। मीन्स वसंत आया कविता क्या बताती है हमें। तो वसंत आया कविता जो है इसमें कवि की मेन चिंता यही है कि हम जो मनुष्य लोग हैं, जो इंसान हैं, वो प्रकृति से उनका जो संबंध है ना वो कमजोर होता जा रहा है, हम नेचर से दूर हो रहे हैं। जैसे जैसे ऋतु परिवर्तन होता है ये हमें नेचर से देखकर नहीं पता चल रहा, ये हमें कैलेंडर से देखकर पता चल रहा है कि भाई इस दिन वसंत पंचमी है तो वसंत आ गया है। हमें पता होना चाहिए नेचर को देखकर कि हाँ भाई ये ये चीजें बदलाव में आ रही हैं और हमें अब पता चल रहा है कि हाँ भाई ये ऋतु चल रही है। कैलेंडर देखकर, प्रकृति को देखकर आपको कुछ पता नहीं चल रहा। तो प्रकृति के अंदर क्या है कि जब वसंत आएगा तो पत्तों को आप देखोगे वो झड़ेंगे, नई कोपलें फूटेंगी, ठीक है, और सुंदर सुंदर बहुत ठंडी ठंडी खुशबूदार हवा चलेगी, ढाक के जो जंगल होते हैं वो दहकने लगेंगे, कोयल कूकेगी, भंवरे जो है वो गुंजन करेंगे। लेकिन आज हम इंसान ये सब चीजें कहाँ देखते हैं, किसी पे टाइम ही नहीं है भाई। दस दस बजे तो लोग सो के उठ रहे हैं, तो सुबह की छह बजे की हवा कैसे देखेंगे वो। तो कैलेंडर से ही पता चलता है कि भाई वसंत आया। सो ये इसमें बताया गया है। पत्थर और चट्टान शब्द किसके प्रतीक हैं? तो तोड़ो कविता के क्वेश्चन आंसर्स अगर मैं आपको बताऊं तो पत्थर और चट्टान शब्दों का प्रयोग किया गया है जो बाधाएं होती हैं, जो आपकी क्रिएटिविटी को रोकती हैं। इन बाधाओं को नष्ट करो, तोड़ो, और आप जब भी कुछ क्रिएटिव कर पाओगे। खेत से पत्थर कंकड़ आदि निकालोगे जब भी खेत उपजाऊ बनेगा। ऐसे ही आपके मन में जो रूढ़ियां हैं, जो पुराने रीति रिवाज, जो मन में आप जो अंधविश्वास लेके घूम रहे हो, जो आपकी बाधाएं हैं, आप उनको हटाओगे जब भी आप अपना माइंड ग्रो कर पाओगे। फिर उसके बाद है कवि को धरती और मन की भूमि में क्या-क्या समानताएं दिखाई पड़ती हैं। तो देखो कवि ने बोला है कि धरती को आप जब उपजाऊ बनाना चाहते हो जमीन को, तो आप चट्टानों को, पत्थरों को ना खेत से एकदम साफ कर देते हो, ठीक है, समतल करते हो ताकि आपकी जमीन बंजर ना रहे। और परती भूमि को खेत में बदलने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, ये सारे पत्थर चट्टानों को तोड़ना पड़ता है। जब भी आपका खेत जो है वो मिट्टी से वो रस खींच पाएगा और आपके बीज अंकुरित होंगे और आपकी फसल उगेगी। इसी प्रकार आपके मन में भी कुछ ऐसे कंकड़ पत्थर, ऊब और खींच होती हैं जो आपको रोकती हैं।
नई नई चीजें करने से आपके मार्ग में बाधाएं लाती हैं, आपको क्रिएटिव नहीं होने देती। कुछ मन में ऐसी चीजें होती हैं, आप इन चीजों को तोड़ो, इनको इग्नोर करके क्रिएटिव चीजों की तरफ आगे बढ़ो। तो तोड़ो कविता का अगर प्रतिपाद्य आपसे पूछा जाता है तो ये क्या है कि कविता जो है ना, ये एक उद्बोधन परक कविता है। आपको ये सोचने पर मजबूर कर रही है कि आपके मन की जो कुछ ऐसी चीजें हैं, आप मतलब ये कवि ने क्या करा है, जो धरती होती है उसकी तुलना मन के साथ करी है और दोनों को बताया है कि कैसे धरती भी बंजर होती है, मन भी बंजर हो सकता है। धरती में चट्टाने कंकड़ तोड़ते हो, हटाते हो, जब ही धरती अच्छे से उपजाऊ होती है। वैसे ही मन में भी कुछ ऐसी चीजें होती हैं, नकारात्मक आपकी फीलिंग्स होती हैं, जिनको आप जब तक तोड़ोगे नहीं, जब तक आप कुछ कर नहीं पाओगे। तो यही इस कविता का प्रतिपाद्य है, ठीक है। तो कवि यही कहता है कि जैसे बरसों से खाली पड़ी जमीन को हरे भरे खेत में अगर आपको बदलना है, ठीक है, तो उसमें आपको क्या करना पड़ता है कि भाई जो पत्थर वत्थर जो भी है वो सब आपको हटाने पड़ते हैं, क्योंकि जो बंजर जमीन होगी, कंकरीली पथरीली होगी, वो बीज कभी भी वहां पर उग नहीं पाएगा, ठीक है। तो इसी वजह से आपके मन में जो स्ट्रेस है, जो निराशा है, जो सैड फीलिंग्स हैं, जो नेगेटिविटी है, वो सब हटाओगे जब भी आप कुछ क्रिएटिव आगे कर पाओगे। सो यही आज की इस कविता के क्वेश्चन आंसर्स थे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।